हेलो एवरीवन, मैं जितेंद्र बागड़ी आप सभी का इस अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक अभिनंदन और स्वागत करता हूं। दोस्तों, सबसे पहले और मुख्य बात आज की जो ये रहने वाली है, आचार संहिता हटने के बाद में सबसे पहले RPSC कौन-कौन सी भर्ती परीक्षाओं को आयोजित करेगी। तो दोस्तों, अगर आचार संहिता की बात करें, आचार संहिता कब हमारे यहाँ हट जाएगी, तो जैसे हमारी सरकार बनेगी, सरकार बनते हमारी आचार संहिता क्या हो जाएगी, समाप्त हो जाएगी। उसके बाद में नई सरकार के गठन के बाद में कुछ वैकेंसियों को लेकर के लोग बातें कर रहे हैं कि अड़चने आ सकती हैं, RPSC इनकी डेट चेंज कर सकती है, जैसे असिस्टेंट प्रोफेसर हो गया है, आरएस मेंस हो गया है या एक स्टेटिकल ऑफिसर हो गया है। तो RPSC ने अब तक जो है जनवरी और फरवरी माह का शेड्यूल जारी कर दिया गया है। RPSC ने सबसे पहले जो EXAM कंडक्ट करवाना है वो है 7 जनवरी को असिस्टेंट प्रोफेसर का पेपर थर्ड और पीटीआई साथ में होम साइंस, यानी कि तीनों को मिला करके 7 जनवरी को एक पेपर कंडक्ट होगा कॉलेज लेक्चरर के लिए RPSC का। और सबसे पहले RPSC आचार संहिता या नई साल में पहली वैकेंसी जो कंडक्ट करवाएगी वो होगी RPSC असिस्टेंट प्रोफेसर वाली। दूसरी जनवरी माह में ही एक और EXAM होने वाली है। जनवरी में कौन सी EXAM होगी, 27 और 28 को। 27 और 28 जनवरी को RPSC ने एक और कैलेंडर जारी किया है जिसमें आरएस मेंस का होना बताया जा रहा है। तो क्या आरएस मेंस की डेट आगे बढ़ेगी? तो जब तक RPSC का कहना है कि इसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा। RPSC 27 और 28 जनवरी को, यानी कि RPSC के जो चार पेपर होंगे आरएस मेंस के, पेपर 1, पेपर 2, पेपर 3 और पेपर 4, चारों पेपर क्या करवाएगी, कंडक्ट करवाएगी। यानी कि पर डे के दो पेपर क्या करवाती है RPSC, कंडक्ट करवाती है। यानी कि मेंस का खेल कब समाप्त हो जाएगा, जनवरी तक हो जाएगा। फरवरी में इन्होंने एक ही EXAM अभी तक जारी किया है और एक EXAM कौन सा जारी किया है वो है स्टैटिस्टिकल ऑफिसर का। 25 फरवरी को RPSC यानी कि स्टैटिस्टिकल ऑफिसर का EXAM कंडक्ट करवाएगी। तो RPSC ने 3 कैलेंडर जारी कर दिए और आचार संहिता के बाद या 2024 में नई साल में सबसे पहले इन तीनों भर्तियों को सबसे पहले मुख्य सूची में रखा है। और ये भर्ती परीक्षाएं अगर RPSC अपनी कार्यशैली के अनुरूप कार्य करती है तो अवश्य होंगी। अगर आप लोग इन भर्ती परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं तो भैया बिल्कुल अपनी तैयारी को अंजाम दे दीजिएगा, क्योंकि EXAM होगा और समय बहुत कम बचा है। RPSC के पास में कोई EXAM और शेड्यूल है नहीं, इसलिए RPSC सबसे पहले इन भर्ती परीक्षाओं को क्या करवाएगी, कंडक्ट करवाएगी। तो आप किसी प्रकार की जानकारी के साथ में अगर भ्रमित हो रहे हैं, असमंजस में स्थिति में है, तो भैया असमंजस में आने की आपको आवश्यकता नहीं है। अपनी तैयारी को कंटिन्यू रखिएगा और अपनी जो भी RPSC जो स्टडी जारी करती है या किसी प्रकार की कोई अपडेट जानकारी आप कोई देती है तो सबसे पहले हम आपको इस चैनल पर क्या करवाएंगे, उपलब्ध करवाएंगे। तो इसलिए आज ही अपने इस चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसी जानकारियों के लिए हमारे साथ जुड़े रहेगा। Thank you, धन्यवाद।